हिजाब करांती पर इरान की साजिश बेनकाब हो गई है महसा अमीनी की मौद के बाद हिजाब करांती दबाने के लिए इरान के प्रदर्शनकारियों से जूट बोला कि उन्होंने मौरेलिटिव पुलिसिक पर प्रतिबंद लगाया लेकिन अमेरिकी मीडिया ने जूटे तावे का परदा फाश कर दिया अमेरिकी मीडिया के बो तावेक इरान ने हिजाब करांती दबाने के लिए जूटा ओप्रेशन चलाया और इस जूट के सहारे इरान ने प्रदर्शनकारी महिलाओं को नियंतरित किया लेकिन हकीकत ये है कि इरानी महिलाएं अभी इरान में कटरपंथियों के अधीन हैं, लाखो इरानी महिलाएं इरान में स्लामिक रिपब्लिक का अंद देखना चाती हैं। सिर्फ अमेरिका ही नहीं, दूसरे देशों की मीडिया ने भी इरान के दावे का खंडन किया। थोड जहां प्रदर्शन कारियों ने मच्दाद में सड़क पर जाम लगा दिया प्रदर्शन कारियों ने सड़क पर टायर चलाए जिसकी वज़से मच्दाद हाईवे की सड़कों पर कारों की लंबी कतारे नज़र आई तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि करीब 15 से 20 लोग सड़क पर प्रदर्शन कर रहे हैं जिसकी वज़से कारों को निकलने में परिशानी का सामना करना पढ़ रहा है लेकिन किसी भी मुसाफिर ने इस प्रोटेस्ट का विरोध नहीं किया क्योंकि उन्हें पता है ये लड़ाई इरानियों के लिए कितनी माइने रखती है ये इरान में मौझूदा हलात की तासा तस्वीरे हैं सुप्रीम जूट के बाद प्रदर्शन कारियों में उबाल है और नतीजा आपकी टीवी स्क्रीन पर है बीच सडक पर प्रदर्शन कारियों ने आग लगा रखी है और इस आग को भड़काने के लिए रवड के टायर डाले जा रही है इरान में ये तस्वीरे अब आम है क्योंकि आसपास से गाडिया बेजिजग गुजर रही है सोशल बीडिया पर वारल ये वीडियो भी कार के अंदर से बनाया गया है और दावा किया जा रहा है कि ये वीडियो मौरलिटी पुलिस को भंग न करने के विरोध का है ये खौफनाक तस्वीरे भी इरान की हैं और मौजूदा हालात को देख कर लग रहा है कि जिस क्रांती को दबाने के लिए इरान ने सुप्रीम चाल चली थी अब वो क्रांती के पहले भी रौद्र रूप धारण करने वाली है प्रदर्शनकारी इस घर को जलाने के लिए एक के बाद एक आग के गोले सुलका कर फेक रही है आग लगने के बाद प्रदर्शनकारी तेजी के साथ गायब भी हो जाते हैं ताकि इरानी सरकार या प्रशासन के अधिकारी उन्हें पहचान न ले क्योंकि इरान में अब तक कई लोगों ने बगावत की कीमत अपनी जान गवा कर चुकाई है इरानी एथलीट एल्लाज राकवी को बिना हिजाब एक प्रतियोगता में हिस्सा लेने की कीमत अपना घर गवा कर चुकानी पड़ी तस्वीरों में साफ दिखाई दे रहा है कि जहां एल्लाज का घर था वहाँ मलवे का धेर पड़ा है जमीन पर एल्लाज के धेरों मेडल पड़े हैं जो एल्लाज ने अपने देश इरान के लिए जीते थे लेकिन शायद इरान सरकार के लिए एल्लाज के मेडल से जादा अपनी कटरपन सोच से प्यार है वीडियो में एलनाज के भाई रोते हुए नजर आ रहे हैं वहीं इरान के प्रशासन ने इस कारवाई के पीछे की वज़ा कुछ और बताई है प्रशासन के मुताबिक इस घर के निर्मान के लिए एलनाज के परिवार के वास वैद पर्मिट नहीं था गौर तलब है कि साउथ कोरिया में एक अंतराष्टी एक क्लाइमिंग प्रफियोगिता में हिस्सा लेले गई एलनाज ने हेड सकार पहनने से इंकार कर दिया था जिसके बाद तेहरान लौटे पर एलनास का अंतराष्टी हवाई अड़े पर जोरुदार स्वागत हुआ था हवाई अड़े पर नाट की इद्रिश्य देखे गए जहां उन्हें अलग ले जाए जाने से पहले मौजूद भीड ने उनका भव्य स्वागत किया इरान ने मौरेलिटी पुलिस पर क्या फरेब किया ये सवाल अब विहत बड़ा है सोशल वीडिया पर दावा किया जा रहा है कि तेहरान के अम्यूजमेन सेंटर पर एक महिला करमचारी बिना हिजाब की नज़र आई जिसके बाद इस सेंटर को ततकाल प्रभाव से बंद कर दिया गया और महिला करमचारी के खिलाब इस मामले में केस दर्श कर दिया गया इस पोश के साथ सोशल वीडिया पर दावे किये जा रही है इरान ने मौरेलिटी पुलिस को भंग नहीं किया है और ये इरान के लोगों के साथ सबसे बड़ा थोका है वीडियो में जश्ट बनाने वाला ये शक्स अब इस दुनिया में नहीं रहा सोशल वीडिया पर दावा किया जा रहा है कि इस सक्स की सुरक्षा बलो ने इसलिए हत्या कर दी क्योंकि ये इसलामिक रिपबलिक के खिलाब अमेरिका की जीत पर चश्ट मना रहा था इस सक्स का नाम महरान सामपक बताया जा रहा है जिसने सोशल वीडिया पर लिखा था कि इरान की सरकार के खिलाब हम सडकों पर उतरेंगे इरान में हिजाब करांती पूरे शबाब पर है जनता सडकों पर है और बहिलाओ की जुबान पर इंकलाब है नतीज़ा ये है कि अब इरान की जनता कंटरपंधियों के खिलाब पागी हो गई है शहर शहर इरान के सुप्रीव लीडर के पोस्टर जलाए जा रही है इरान में जिसे जहां मौका बिल रहा है वो घर के खिलाफ मोर्चा खोलने को तयार बैठा है सडके हो, कॉलेज हो या फिर रेल्वे स्टेशन इस वीडियो में सब्वे स्टेशन पर खड़ी लड़किया प्रशासन और सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर रही है लड़किया नारेबाजी कर रही हैं, हमें बच्चे का हत्यारा साशन नहीं चाहिए दावा किया जा रहा है कि ये वीडियो तेहरान के सेदगी है सब्वे स्टेशन का है जहां इन प्रदर्शनकारी लड़कियों ने सरकार के खिलाफ नारेबाजी की इरान में प्रदर्शनकारीयों को सरकार और प्रशासन की नियत का पता चल चुका है इसी का नतीजा है कि प्रदर्शनकारीयों ने 20 सडक पर आगजनी कर सरकार के खिलाफ नारेबाजी की प्रदशनकारियों ने मशचत शहर में देरराद लारेबाजी और विरोध प्रदशन किया प्रदशनकारियों ने कहा कि ये साल खूल बहाने का है सुप्रीम लीडर अब खत्म हो गया कॉलिज की ये छात्राएं इरान के सबसे क्रांतिकारी गाने बरहे को गा रही है सोशल बीडिया पर दावा किया जा रहा है कि ये इरानी छात्राएं, करांतिकारी गीत, बरहे गा कर प्रशासन और सरकार को चुनव की दे रही है जिनका ब्रेनवाश करना किसी के बस की बात नहीं है मौलवियों की 43 साल की मेहनत पर पानी फिर गया, क्योंकि आज की इरानी लड़कियों ने इनके कटर पंद को नकार दिया है और महसा अमीनी को अपना आदर्श मानते हुए हला बोल का बिगुल फूग दिया है सैकलो लोगों के बीच आग का घेरा है, उस आग से काले धुए का गुबार उड़त रहा है तस्वीरे इरान के एक बतन जिले की है, जहां प्रशासन के खिलाब सैकलो लोग एक जुट हुए और विरोध प्रदर्शन किया इस दौरान प्रदर्शन कारियों ने सरकार के खिलाफ लारेबाजी की और सरकार विरोधी गीत भी गए हाला कि जादातर प्रदर्शन कारी किसी भी विरोध प्रदर्शन में अपना चेहरा दिखाने से बच रही है क्योंकि एक रिपोर्ट के मताविक इरान ने साल 2022 के अंदर ही 500 से जादा लोगों को फासी के फंदे पर लटकाया गया है इरान में 5 से 7 दिसंबर तक राष्ट व्यापी हरताल का आववहन किया गया है और इस आववहन से इरानी सरकार इत्ती डर गई है कि एक स्कूल के प्लेग्राउंड को ही छावनी में तब्दील कर दिया गया है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि स्कूल के फुटबाल ग्राउंड में सुरक्षा बलो की 5 गाडिया खड़ी है स्कूल के अन दूसरे कोने में भी कई गाडिया खड़ी है ये तस्वीरे बताने के लिए काफी है कि इरान में मौझूदा हलाद कैसे है ये तस्वीरे इरान में क्रांती के 81 दिन यानी 5 दिसबर की है जहाँ व्यापारियों ने बंद के सबर्थन में बाजारों को बंद रखा सोशल मीडिया पर दावा किया जा रहा है कि इरान के व्यापारी, खिलाडी, स्टुडेंट्स, खुल कर सरकार से बगावत कर रहे है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि एक कोने से दूसरे कोने तक दुकाने बंद नजर आ रही है हर तरफ दुकानों पर ताला लटका है सोशल मीडिया पर ये वीडियो शेयर कर दावा किया जा रहा है कि इरान तेजी से जीत की और बढ़ रहा है इरान की जंता ने कटरपंथियों के खिलाब दुनिया भर में मोर्चा खोल दिया है इरानी जंता और विपक्ष के समर्थकों ने इरानी सरकार के खिलाब रैली की तस्वीरों में सैक्डों लोग हाथ में जंडा लिए खड़े नजर आ रहे हैं साथ ही वीडियो भी बनाते दिख रहे हैं वहाँ पर उन लोगों की फोटो लगाई गई जो अब तक इस हिंसक प्रोटेस्ट में अपनी जान गवा चुके हैं एक, दो, तीन, चार, पाँट, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह बस गिनते ही जाएए इरान के शासकों ने देश के कुर्द इलाकों में सरकार विरोधी प्रदशनों को दबाने के लिए कारवाई तेस कर दी है इन शेत्रों में सैनिकों की संख्या बढ़ा दी है करीब तीन महिने से हो रहिज विरोध प्रदशनों में कम से कम पचास से जादा नाबालिकों समेद 400 से जादा प्रदशनकारियों के मारे जाने की खबर है इरानी सेना को सक्त आदेश है कि हिजाब विरोधी प्रदशन का हर हाल में खात्मा किया जाए फिर चाहे इसके लिए लाशों काम बार लगाना पड़े इरान के सुरक्षा बल इतनी बहरमी पर उतराए हैं कि मासूम बच्चों को भी निशाना बनाया जा रहा है यह तस्वीरे एक मासूम बच्चे की शवयात्रा की है जो इरानी सेला की गोलियों का शिकार बन गया गोलाबारी के विरोध में परदशनकारियों ने सडक पर ही जुलूस निकाला नौवर्सिय कियान की मा का आरूप है कि सुरक्षावलों ने उसके बच्चे को मा डाला यह तस्वीरे इजिये शहर की बताई जा रही है गिनना मुश्किल है लेकिन करीब 20 से ज़ादा मोटरसाइकिल सडकों पर स्वाहा हो रही है और यह मोटरसाइकिल उन लोगों की हैं जिस पर सवार होकर बंदूग धारी आये थे और 9 लोगों की हत्या के बाद फरार हो गए पश्चमी इरान में कम से कम 10 लोगों की मौत हुई जिन में से 9 लोगों को रहस्य मैई बाइक सवारों ने भून डाला मृतकों में दो नाबालिक बच्चे भी शामिल है वहीं इरानी सरकार सिर उठाने वालों के सिर कलम करने की तैयारी में है जानकारी के मुताबिक इरानी अधिकारियों ने कम से कम 21 लोगों को सजाय मौत दिये जाने की मांग की है जिन में से अभी तक छे लोगों को मौत की सजा मिल चुकी है इरान में हिजाब करांती ने हुकूमत की जड़ों को हिला कर रख दिया है इरान में करीब धाई महीने पहले से विद्रोह चारी है इरानी सुरक्षा बल कहर बन कर तूटे इरान ने इस दिन छटे प्रदशनकारी को मौत की सजा सुनाई तहरान की रेवोलूशनरी कोट ने छटे प्रदशनकारी को मौत की सजा दी जानकारी के मताबिक प्रदशनकारी को हत्या के इरादे से चाकू निकालने आतंग फैला ने समाज में असुरक्षा पैदा करने का दोशी पाया गया था बताया जा रहा है कि कोट ने प्रदशनकारी को मुहरेबेह का दोशी पाया यानि खुदा के खिलाब युद्ध छेड़ने का इरान की जंता ने कटरपंथियों के खिलाब करांती का बिगुल बजा दिया है और तो और इरान के सुप्रीम लिटर आयातुल्ला अली खामेनई की भतीजी फरीद मुराद खानी को गिरफतार कर लिया गया है फरीद पर आरोब है कि उनोंने इरान का बहिशकार करने का अवहन किया और अपने चाचा खेमिनई की तुल्ला हिटलर से की फरीद का इरान सरकार के खिलाब एक वीडियो इंदिनो वाइरल हो रहा है जिसमे उन्होंने खेमनई और अधिकारियों के खिलाब बयानबाजी की थी